Hey aspirants, welcome to our channel Join M N S Academy. I hope you all are doing great. आज हम Lucent के बुक का Topic सिक्स करने वाले हैं। इससे पहले मैंने पांच Topic आपको कवर करवा दिए, अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप देख सकते हो। उसके बाद जो मैंने कुछ क्वेश्चंस दिए आप उनको अटैम्प्ट भी कर सकते हो। आज का जो Topic है वो है major international airports of India. इसमें हम सारे मेजर इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स ही देखने वाले हैं। देखो, दो टाइप के एयरपोर्ट होते हैं, एक होते हैं नेशनल नेशनल एयरपोर्ट्स वो होते हैं जिसमें हम कंट्री से कंट्री में ही ट्रैवल करते हैं। इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स वो होते हैं जिसमें प्लेन्स जो होती हैं वो बाहर से आती है किसी और कंट्री से, ठीक है। तो हम यहाँ पे सिर्फ इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स आज देखने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं। ये लूसेंट की बुक का ही है, जैसे मैं हर वीडियो में कराती हूँ उसी तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे नेम ऑफ एयरपोर्ट दिया है और यहाँ पे प्लेस दिया है, वो कौन सी जगह पे है। सबसे पहला है, ये बहुत ही बड़ा है एंड काफ़ी नोन भी है, वेल नोन है, छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ये इसको सांता क्रूज एयरपोर्ट भी बोलते हैं because ये मुंबई के एक प्लेस है सांता क्रूज, वहाँ पे सिचुएटेड है। Okay, next is Netaji Subhash Chandra Bose airport. Netaji Subhash Chandra Bose airport जो है ये कोलकाता में है। आप ऐसे भी कर सकते हो, जो छत्रपति शिवाजी महाराज थे वो मुंबई से थे, ठीक है। तो मुंबई का जो एयरपोर्ट है वो उनके नाम पे रखा हुआ है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस कहाँ के थे? वो थे वेस्ट बंगाल, कोलकाता उधर के, ठीक है। तो ये एयरपोर्ट कोलकाता में है। इस एयरपोर्ट को दमदम एयरपोर्ट भी बोला जाता है, ये भी आपको याद रखना है, जो निकनेम यहाँ पे साइड में दिए हुए हैं। नेक्स्ट है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये है दिल्ली में। नेक्स्ट is ये एयरपोर्ट चेन्नई में है। इसको काफ़ी सारे नामों से जाना जाता है, या तो चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट बोलते हैं, या तो अन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट बोलते हैं, या तो मिनकम्मा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बोलते हैं, ठीक है। कोई भी नाम आए, ये एक ही एयरपोर्ट है और ये चेन्नई में है। अगर चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट आया तो आप तो सीधा ही पता लगा लोगे कि वो चेन्नई में है, क्योंकि अगर उस एयरपोर्ट का नाम चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है तो वो मुंबई में तो नहीं होगा, right. And one more important thing, अगर आपको कुछ नहीं भी आ रहा होगा, ऑप्शंस आप देखना, अगर कोई भी ऐसा प्लेस हो जो उस जगह की कैपिटल हो, जैसे मुंबई हो गया, कोलकाता हो गया, इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स है, तो ये जो मेजर सिटीज़ है वहीं पे होंगे। तो इनकेस आपको ऐसे याद नहीं हुआ या याद नहीं आ रहा टेस्ट के टाइम पे, तो आप वहाँ पे अगर गेस वर्क करोगे तो आप ऐसे करना कि जो अगर प्लेस जो है मेजर सिटीज़ है तो वहीं पे ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट होंगे। वैसे जैसे मैंने नाम से बताया, आप नाम से भी याद कर सकते हो, ये तो बहुत सिंपल सा हो जाएगा, ठीक है। तो ये है सुभाष चंद्र बोस जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है and this is Chhatrapati Shivaji airport. Next है त्रिवेंद्रम इंटरनेशनल एयरपोर्ट और ये कहाँ है? तिरुवनंतपुरम में, ठीक है। इसके नाम से आगे जो आ रहा है ना उधर से याद हो जाएगा आपको कि ये वहीं का एयरपोर्ट है। नेक्स्ट है गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये अमृतसर में है। ये जो गुरु रामदास जी हैं इन्होंने गोल्डन टेम्पल को बनाने में भी अपना योगदान दिया था, तो उससे याद रखना गोल्डन टेम्पल कहाँ है? अमृतसर में। और गुरु रामदास जी एयरपोर्ट जो है वो भी कहाँ है? अमृतसर में।
Next is doctor Baba Saheb Ambedkar international airport, ये है नागपुर में। नागपुर कहाँ है? नागपुर महाराष्ट्र में है, ठीक है। Next is Kempegowda international airport, इसको बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी बोलते हैं और ये बेंगलुरु में है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको मैंने दो तीन एग्जाम्स में देखा हुआ है, ठीक है। तो इसको स्टार मार्क करके याद कर लो कि ये बेंगलुरु का इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। यह है इंदिरा गांधी एयरपोर्ट जो दिल्ली में है एंड ये है बाबा साहब अम्बेडकर एयरपोर्ट जो नागपुर में है। ध्यान से सुनो, लास्ट में मैं क्वेश्चन पूछूंगी, सबको आंसर करना है, okay. Next is Devi Ahilyabai Holkar airport, यह है इंदौर एम पी में। एम पी क्या? मध्य प्रदेश। नेक्स्ट is Calicut या करीपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये कहाँ है? केरला में। केरला के कौन सी जगह पे? कोझिकोडे, ठीक है, कोझिकोडे। मे बी मेरी प्रोनाउंसिएशन अलग हो साउथ इंडियन से थोड़ा, तो आप एक बार चेक कर लेना। और इसी नाम से कोझिकोडे इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी बोला जाता है इसको। Next is Veer Savarkar international airport, ये क्वेश्चन के बी सी में भी आया था एंड ये क्वेश्चन मैंने एक एग्जाम में भी देखा है, ठीक है। ये कहाँ है? पोर्ट ब्लेयर में। पोर्ट ब्लेयर काफ़ी मतलब डिफरेंट सा जगह है ना, तो इसके बारे में ज़्यादा कोई पढ़ता नहीं, तो इसी से क्वेश्चन भी आ जाते हैं, ठीक है। वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये कहाँ है? पोर्ट ब्लेयर में। इसको भी स्टार मार्क करके याद कर लो। Next is Rajiv Gandhi international airport, ये फर्स्ट ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट था। इसको बिल्ड किया गया था जी एम आर ग्रुप ने in two thousand eighteen under public private partnership initiative. तो ये टू थाउजेंड एटीन में बना था और ये इंडिया का फर्स्ट ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट था। ये याद रखना है कौन सा एयरपोर्ट है ये, राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है कहाँ? हैदराबाद में। Next is Lokpriya Gopinathan international airport. इतना लंबा नहीं भी याद हो रहा ना, तो बस ऐसे याद कर लो, लोकप्रिय इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ठीक है। और ये कहाँ है? गुवाहाटी में। और ये गुवाहाटी कहाँ है? असम में। बहुत ही ब्यूटीफुल सी सिटी है, ठीक है। तो आप ऐसे याद कर सकते हो, जी से इधर जी, ठीक है। गोपीनाथ इंटरनेशनल एयरपोर्ट वो कहाँ है? गुवाहाटी में। Next is Jayaprakash Narayan international airport, ये है पटना में। आपने ये भी नोटिस किया होगा, जैसे जो भी नाम आ रहे हैं, राजीव गांधी, या यहाँ पे मैंने आपको दिखाया इंदिरा गांधी का, then Chhatrapati Shivaji, Netaji, तो ये एयरपोर्ट्स जो है ये उसी जगह पे बने हैं जहाँ से वो रिलेटेड थे। और जो मैक्सिमम एयरपोर्ट है वो किसके ऊपर नाम किए गए? फ्रीडम फाइटर्स के ऊपर नाम किए गए हैं। इसी तरीके से जो ये जयप्रकाश नारायण है ये भी एक फ्रीडम फाइटर थे और ये पटना में, पटना से रिलेटेड है। पटना कहाँ है? बिहार में। Next is Goa international airport, इसको याद करने में तो कोई डिफ़िकल्टी होगी नहीं। ये कहाँ है? दाम्बोली गोवा में। अगला है सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये है अहमदाबाद में।
Again this is very easy, Ahmedabad में है ये। और इनकी जो स्टैचू है, statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel की, वो भी कहाँ है? गुजरात में। अहमदाबाद भी गुजरात में, तो आप वहाँ से याद कर सकते हो। इनका स्टैचू भी वहीं पे है, स्टैचू तो आपको पक्का याद होगा कहाँ पे है स्टैचू ऑफ यूनिटी। और इनका एयरपोर्ट भी उधर ही है, गुजरात में, अहमदाबाद में। ओके, ये है international airport of Sardar Vallabh Bhai Patel और ये है वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि पोर्ट ब्लेयर में सिचुएटेड है। Next is Mangalore international airport, ये है मैंगलोर में। मैंगलोर कहाँ है? ये है कर्नाटका में। Next one is Annamalai international airport, ये मैंने कहीं भी नहीं देखा आज तक, कोई क्वेश्चन नहीं देखा इसके ऊपर, ठीक है। ये है केरला में एंड केरला की एक डिस्ट्रिक्ट है पाथनमथीता, यहाँ पे ये सिचुएटेड है। Next is Lal Bahadur Shastri international airport, ये है वाराणसी में। आपको बस ये याद रखना है कि वो कौन सी सिटी में है, आपको इतना डिटेल में याद नहीं रखना कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट में भी है। पढ़ना चाहो तो पढ़ लो, याद हो रहा है तो ठीक है, लेकिन अगर नहीं हो रहा तो आपको एटलीस्ट ये तो कर लेना कि लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है, वाराणसी में। Next is Chaudhary Charan Singh international airport, ये है लखनऊ में। अगला है श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये ईजी है, श्रीनगर में है। जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये जयपुर में है। G M R Hyderabad international airport, ये हैदराबाद तेलंगाना में है। जी एम आर क्या है? तो जी एम आर ना एक ग्रुप है जो एयरपोर्ट्स वगैरह बनाती है। अभी हमने राजीव गांधी वाले में भी देखा था ना, जी एम आर ग्रुप ने बनाया था उसको टू थाउजेंड एट में। तो ये एयरपोर्ट्स वगैरह बनाती है, तो इस टाइम इन्होंने अपने नाम पे ही बनाया है G M R Hyderabad international airport. Next is Cochin international airport, ये एक प्राइवेट एयरपोर्ट है कोचिन केरला में। नेक्स्ट is, ये इंपॉर्टेंट है, पायोंग एयरपोर्ट, ये सिक्किम में है, ये अभी सबसे रीसेंट बना है टू थाउजेंड एटीन में। तो ये अभी एकदम रीसेंट बना है, किसी को हो सकता है ज़्यादा इसके बारे में ना नॉलेज हो, वो स्किप कर जाए इसको, तो ये क्वेश्चन आ सकता है। और ए आई आई का ये फर्स्ट ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट भी है इस कंट्री का, प्लस फर्स्ट एयरपोर्ट है सिक्किम का। सिक्किम में इससे पहले कोई एयरपोर्ट नहीं था। ओके, एंड इंडिया का हंड्रेड फंक्शनल एयरपोर्ट है ये, तो ये इस हिसाब से अगर देखा जाए तो इसमें ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो ये है पैक्योंग इंटरनेशनल एयरपोर्ट और ये है Lal Bahadur Shastri international airport. Now question time, आपको क्वेश्चंस दे रही हूँ मैं कुछ। So this three question is for you. आप लोग नीचे कमेंट करके बताओ कि लखनऊ में कौन सा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, दिल्ली में कौन सा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है एंड पोर्ट ब्लेयर में कौन सा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। तीन क्वेश्चंस दिए हैं मुझे, तीनों के आंसर चाहिए फ्रॉम एवरी वन। ओके, साथ में पढ़ो और जो याद हो रहा है उसको लिखते जाओ, नहीं तो मेरे इतने पढ़ाने का और आपके पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। आप एक बार वीडियो देखोगे और उसको भूल जाओगे। जो क्वेश्चन पूछा है बिना अभी पीछे देखे मुझे जल्दी से नीचे आंसर लिख के बताओ इसका। ओके, So I hope you find this session helpful. अगर आपको अच्छा लगा है तो please hit the like button, share this video. Also if you haven't subscribed our channel, please do and must join our Telegram channel. It would be very helpful for you in your preparations. Thanks for watching. See you all in the next video.